आप देख रहे हैं chauhanvideos और इग्नू में January 2023 के लिए एडमिशन शुरू हो चुके हैं, जिसकी जो आखिरी तारीख लास्ट डेट है वो 31 January 2023 है। तो आप इग्नू में एडमिशन ले सकते हैं। आप रेगुलर यूनिवर्सिटी होती है, ओपन यूनिवर्सिटी या प्राइवेट यूनिवर्सिटी होती है, तो उसमें एडमिशन लेने से पहले सबसे पहले ये चीज़ ज़रूर देखनी चाहिए कि आपकी जो यूनिवर्सिटी है जिसमें आप एडमिशन लेने वाले हैं, कोई कोर्स करने वाले हैं, चाहे वो डिग्री हो, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट हो, वो मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी है या फिर नहीं। जहाँ पर रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ की बात आती है, क्योंकि आप वहाँ पर रोज़ कॉलेज जाते हैं तो आपको उसमें इतना ज़्यादा टेंशन नहीं होती या आपको इतना ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता, क्योंकि आप वहाँ पर रोज़ जा रहे हैं, रोज़ उसको देख रहे हैं। लेकिन इग्नू या बाकी कोई ओपन यूनिवर्सिटी है उसमें आपकी रेगुलर क्लासेस नहीं होती, कंपलसरी थ्योरी क्लासेस जो होती हैं वो अटेंड करना कंपलसरी नहीं होता। तो इसमें ज़रूर ये आपके मन में होता है कि इसकी जो डिग्री है या इसका जो डिप्लोमा सर्टिफिकेट मैंने लिया है वो बाकी रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ के मुकाबले कहाँ स्टैंड करता है, और जब मैं इसको लेकर कहीं किसी प्राइवेट जॉब में जाता हूँ या किसी सरकारी जॉब में ऑफ़र आता है वहाँ जाता हूँ, तो इसकी और रेगुलर यूनिवर्सिटी के बीच में क्या रहेगा, या उसको ज़्यादा प्रेफरेंस मिलेगी जो उसने रेगुलर यूनिवर्सिटी में किया है, या फिर मुझे भी बराबरी के उसमें ही मौका मिलेगा। तो इसके ऊपर जो वाइस चांसलर जी हैं इग्नू के ही, इग्नू ओपन यूनिवर्सिटी है, उनकी तरफ से ही इसके ऊपर जानकारी दी गई है। आज की वीडियो में हम इसके ऊपर ही बात करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो वीडियो की सीधा शुरुआत करते हैं। इसको थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस क्वेश्चन को निजी कंपनियों की ओर से अक्सर इग्नू से मिलने वाली दूरस्थ शिक्षा जो ओपन एजुकेशन है उसको उसकी डिग्री और पारंपरिक विश्वविद्यालय यानी कि जो रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी नियमित डिग्री से कम आंका जाता है। रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ के मुकाबले इग्नू जैसे ओपन यूनिवर्सिटीज़ की डिग्री को कम आंका जाता है। तो उस पर क्या ये बात सही है? तो उनकी तरफ से बताया गया कि सरकारी आंकड़ों के अनुसार 2020 में एक नया कानून बना है, एक नया रेगुलेशन आया है जिसमें दोनों डिग्रियों को साफ तौर पर कहा गया कि बराबर हैं ये दोनों की दोनों डिग्री, ये चाहे आप रेगुलर से लेते हैं या फिर ओपन से लेते हैं। उसके पहले सरकार की ओर से यह साफ नहीं था। उसके पहले भी सरकार की तरफ से कहा जाता था कि दोनों डिग्री बराबर है, लेकिन कोई इस तरीके का अधिनियम जारी नहीं किया गया था। अब सरकार साफ-साफ कह रही है कि चाहे आप मुक्त या दूरस्थ यानी कि ओपन या फिर डिस्टेंस एजुकेशन से आपने पढ़ाई की हो, ऑनलाइन पढ़ाई की हो या फिर पारंपरिक रेगुलर यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की हो, तीनों डिग्रियां बराबर हैं। और मैं भी यही कहना चाहूँगा कि इग्नू यूजीसी और एआईसीटीई से मान्यता प्राप्त है। आप जानते हैं कि यूजीसी जितने भी डिग्री रिलेटेड कोर्सेज हैं, जितने भी कोर्सेज हैं भारत के अंदर जो होते हैं, उनके लिए यूजीसी से मान्यता प्राप्त लेना जरूरी है। तो इग्नू जो है वो यूजीसी से मान्यता प्राप्त है और साथ ही एआईसीटीई से जो भी टेक्निकल एजुकेशन से रिलेटेड कोर्सेज होते हैं उनके लिए एआईसीटीई से मान्यता प्राप्त लेनी पड़ती है। तो दोनों से ही इग्नू जो है वो मान्यता प्राप्त है।
और एनएसीसी की तरफ से ए ग्रेड भी उसको प्राप्त हुआ है। जहाँ तक कम आंकने वाली बात है तो एमबीए में दो साल पहले तक तीन हज़ार बच्चे थे, यानी कि उनकी तरफ से ये भी बताया जा रहा है कि एमबीए में जो इग्नू एमबीए करवाता है उसमें पहले दो से तीन हज़ार बच्चे जो है इनरोल करते थे, लेकिन इस समय क्या हो रहा है, अट्ठारह हज़ार से ज़्यादा बच्चे जो है वो एडमिशन ले चुके हैं एमबीए के अंदर। इसी तरह एमसीए में भी जो मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन होता है उसमें भी इनरोलमेंट बढ़ा है। मान्यता प्राप्त होने के बाद ये चीज़ें बदली है, यानी कि इग्नू को बाकी किसी भी यूनिवर्सिटी जो कि भारत के अंदर कोर्स करवा रही है उसके बराबर ही मान्यता है। अब लोग इग्नू की प्राप्त डिग्री को भी पारंपरिक विश्वविद्यालयों की डिग्री के बराबर ही मानते हैं और दोनों में कोई भी अंतर नहीं है। चाहे आप किसी प्राइवेट जॉब में जाते हैं तो, तो वहाँ पर भी आप इग्नू की डिग्री दिखा सकते हैं, और अगर आप कोई सरकारी जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं जहाँ पर आपसे बैचलर डिग्री मांगी गई हो, जैसे यूपीएससी का एग्ज़ाम होता है सिविल सर्विसेज का, तो वहाँ पर बैचलर डिग्री मांगी जाती है, तो इग्नू का आप डिग्री करके इग्नू से बीए बीकॉम बीएससी करके भी आप उसको दे सकते हैं, बिल्कुल उसको सही माना जाएगा, उसमें कोई भी गलती आपकी नहीं मानी जाएगी। तो इग्नू की डिग्री पूरी तरीके से वैलिड है, चाहे आप कहीं प्राइवेट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या फिर गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।